नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं IRCTC यानी कि Indian Railway Catering and Tourism Corporation Limited में जो शेयर प्राइस चल रहा है वो क्या वैल्यूएबल है, क्या ओवर वैल्यूड तो नहीं है, क्या हम पूरा डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं, क्योंकि सारे रेलवे के जो शेयर हैं वो सब बूम पर चल रहे हैं, सब पॉजिटिव आउटकम दे रहे हैं और जिनके क्वार्टर फोर के रिजल्ट आउट हुए हैं वो भी बहुत अच्छे आउट हुए हैं। तो देखते हैं क्या होने वाला है इस IRCTC के पर्टिकुलर शेयर में, क्या आपको पॉजिटिव आउटकम देगा, बेनिफिट देगा। देखो मैंने पहले भी बोला है कि मार्केट किस पे डिपेंड करता है, जो शेयर होता है किसी भी कंपनी का वो डिपेंड करता है उसके फाइनेंशियल्स पे, उसके फाइनेंशियल स्टेटमेंट पे, क्वार्टर के रिजल्ट्स पे, उसके फाइनेंशियल क्वार्टर रिजल्ट्स होते हैं उन पे डिपेंड करता है। एनुअली हो गए या फिर क्वार्टर के रिजल्ट हो गए, उन पर ही सब कुछ डिपेंड करता है। कोई ये नहीं है कि भाई आज इतना बढ़ गया, कल इतना बढ़ गया, अब आगे बढ़ता ही रहेगा, ऐसा कुछ नहीं है। जो अगर आप लॉन्ग टर्म विजन के हिसाब से देखोगे तो कंपनी के जो फाइनेंशियल्स होते हैं उसी पर सब कुछ डिपेंड करता है, फंडामेंटल्स होते हैं उस पर ही सब कुछ डिपेंड करता है। और मैं आपको पढ़ना भी सिखाता जा रहा हूँ हर वीडियो में कि भाई ऐसे पढ़ते हैं इनको, इस स्टेटमेंट को इस तरीके से पढ़ते हैं, फाइनेंशियल स्टेटमेंट ऐसे पढ़ा जाता है, सब कुछ मैं आपको सिखाता भी जा रहा हूँ साथ के साथ। आज मैं आपको IRCTC का बिल्कुल ग्राउंड रियलिटी बताने वाला हूँ कि कैसे ये बढ़ने वाला है। लगभग 1100 के आसपास पहुँच गया। आप किसी भी रेलवे के शेयर की बात करोगे, चाहे फिर वो IRFC हो गया, चाहे वो RVNL हो गया, रेल टेल हो गया, इरकॉन हो गया, या फिर आपका रेल टेल के बदले में टीटागढ़ हो गया, सब में पॉजिटिव आउटकम देखने को मिल रहे हैं। तो क्या फ्यूचर एक्सपेक्ट हो सकता है रेलवे के शेयर्स का, ठीक है, तो सब कुछ मैं डिस्कस करने वाला हूँ। नियरली 1100 के आसपास आपका IRCTC का हो गया है, ठीक है। तो अब देखो ये जो लास्ट दिन जो स्पेशल ट्रेडिंग सेशन हुआ था सैटरडे वाले दिन, जो कि मार्केट ओपन किया गया था एक एक घंटे के लिए, बीच में ब्रेक देके, उस दिन ही 5.62% का इंक्रीमेंट देखने को मिला IRCTC में, और IRFC हो गया, RVNL हो गया, सब में पॉजिटिव आउटकम देखने को मिला है, ठीक है। तो अब आगे फ्यूचर में क्या हो सकता है, कितना भाग सकता है, क्या ये 2000 टच कर सकता है क्योंकि 1100 पर है, क्या 1500 के पास आसपास आ सकता है, कितना पॉजिटिव आउटकम दे सकता है आपको। तो देखो IRCTC ने जब अपने क्वार्टर फोर के रिजल्ट निकाले थे, फेब में निकाले थे, तो उस टाइम पे उन्होंने दिखाया था कि भाई उनकी प्रॉफिट अच्छी खासी हुई है और उनका जो डिपार्टमेंट ऑफ फोकस है, किस पे उनको फोकस करना है, वो उनका शिफ्ट हो रहा है, ठीक है। पहले इंटरनेट टिकटिंग से ज़्यादा पैसा आता था, अब उनका टूरिज्म और केटरिंग सर्विस से ज़्यादा पैसा आ रहा है। सब कुछ मैं आपको दिखाने वाला हूँ, रेवेन्यू कहाँ से इंक्रीज हो रहा है उनका, कहाँ से उनके प्रॉफिट ज़्यादा बनने, सब कुछ मैं उनके फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में दिखाने वाला हूँ। लास्ट ईयर के कंपेरिजन में भी, लास्ट क्वार्टर के कंपेरिजन में भी सब कुछ आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो देखो दिखाता हूँ मैं, अभी यहाँ पे आप देख लोगे तो 5 दिन का आप रिटर्न देखो 10% है, एक महीने का देखोगे तो 9% के आसपास है, क्योंकि बीच में मार्केट डाउन रहा था, क्रैश सा रहा था, तो उस वजह से वो थोड़ा सा डाउन हो गया था। अब फिलहाल जैसे ही इलेक्शन कंप्लीट होंगे उसके बाद में फिर दोबारा से आपको पॉजिटिव आउटकम देखने को इसमें मिल जाएगा, ठीक है। तो इसीलिए बोल रहा हूँ, सब लोग बोल रहे हैं कि भाई इलेक्शन कंप्लीट होते ही सारे रेलवे के जो भी स्टॉक्स हैं, क्योंकि अगर गवर्नमेंट रिपीट करती है तो उनका रेलवे पे फोकस बहुत अच्छा खासा है। सब लोग ये बोल रहे हैं कि जैसे ही इलेक्शन कंप्लीट होंगे फिर दोबारा से रेलवे में आपका पॉजिटिव आउटकम देखने को मिलेगा, चाहे फिर वो आर वी एन एल हो गया, चाहे फिर वो I R F C हो गया, चाहे फिर वो आपका IRCTC हो गया, ठीक है। तो उसी को लेके मैं आपको दिखाता हूँ कि भाई फाइनेंशियल स्टेटमेंट में क्या दे रखा है। सबसे पहले इनकी मैं आपको पीडीएफ दिखाता हूँ जिसमें इन्होंने ये मेंशन कर रखा है, ठीक है। तो चलो मैं दिखाता हूँ आपको, खुल जा भाई, हाँ ये रहा फाइनेंशियल स्टेटमेंट। इसको देखो पढ़ना सिखाता हूँ मैं कैसे पढ़ते हैं, वैसे मैंने हर एक बार आपको सिखाया है। अब ये देखोगे तो IRCTC की जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट है ये सब कुछ आपको लैक्स में दे रखा है, ये रखा है amount in lakh except EPS. EPS मतलब अर्निंग पर शेयर, हर शेयर पर कितनी अर्निंग हो रही है। रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन से देखोगे आप तो एक लाख ग्यारह हज़ार आठ सौ तीस रुपये हुए इस क्वार्टर में, और इससे पिछले वाला क्वार्टर ये वाला है। देखो ये वाला इस करंट क्वार्टर की बात है, ये पिछले क्वार्टर की बात है, ये पिछले ईयर की बात है, पिछले से पिछले ईयर की, ठीक है। तो ऐसे करके सब कुछ दे रखा है, ईयर एंड यहाँ पे दे रखा है। तो हम इन दोनों में कंपेरिजन करेंगे कि ये इस वाला क्वार्टर है, ये पिछले वाला क्वार्टर है, इन दोनों को ही हम देख के चलेंगे और हम कुछ नहीं देखने वाले, ठीक है। <clears throat> तो ये देखो दोस्त, जो टोटल इनकम हुई है अदर इनकम से, रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन से, तो जो लास्ट टाइम भी थी इनकी थी एक लाख चार हज़ार दो सौ अड़तीस लाख रुपये, ठीक है। ये लास्ट टाइम की इनकी इनकम थी। इस बार की इनकम एक लाख सोलह हज़ार तीन सौ छियासी लाख रुपये, यानी कि पिछली बार से इनकी इंक्रीज़ हुई है लगभग बारह लाख रुपए, बारह हज़ार लाख रुपए इंक्रीज़ हुए हैं, क्योंकि देखो सारे ये अमाउंट लाख में दे रखे हैं आपको। अब एक्सपेंस की बात करोगे तो एक्सपेंस में यहाँ पे टोटल इनका एक्सपेंस देखोगे, यहाँ पे टोटल एक्सपेंस ये छठे नंबर पे लिख रखा है इन्होंने, चौथे पे सॉरी। तो इसको आप देखोगे तो देखो यहाँ पे इन्होंने मेंशन कर रखा है टोटल एक्सपेंस इनके seventy four thousand two hundred ninety eight हुए, लास्ट टाइम हुए थे sixty four thousand seven seventeen. तो लास्ट टाइम से इनके एक्सपेंस इंक्रीज हुए। इन्होंने यहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग में भी ध्यान दिया है, एक्सपेंस एंड टूरिज्म में ध्यान दिया है, ठीक है, एक्सपेंस ऑफ केटरिंग सर्विसेज में दिया है। तो देखो ये पॉजिटिव भी चीज़ होती है कि ये अपनी कंपनी जहाँ भी पैसा इनका जनरेट हो रहा है उस समय कंपनी की बढ़ोतरी के लिए पैसा लगा रहे हैं, ठीक है। तो ये पॉजिटिव आउटकम आपको देखने को मिल जाएंगे बाद में। अब प्रॉफिट ऑफ टैक्स के पहले इसका प्रॉफिट कितना हुआ था, तो लास्ट टाइम था इनका thirty nine thousand five hundred twenty one lakh rupees, ठीक है। इस बार है forty two thousand eighty seven lakh rupees, यानी कि लास्ट टाइम से तीन हज़ार लाख रुपए बढ़े, ठीक है। तो पॉजिटिव आउटकम देखने को मिला है टैक्स के बाद भी। टैक्स के बाद ये है, ये टैक्स से पहले का है। देखो टैक्स से पहले का इनका है थर्टी नाइन थाउजेंड, जो लास्ट टाइम का था टैक्स के बाद का thirty nine thousand five hundred twenty one. इस बार इतना इन्होंने टैक्स दे दिया, forty thousand six hundred sixty six का इनको देखने को मिला है, ठीक है। तो काफ़ी ज़्यादा आपको देख सकते हो यहाँ पर एक हज़ार लाख रुपए का ही केवल इंक्रीमेंट हुआ है, क्योंकि इन्होंने टैक्स ज़्यादा भर दिया है, ठीक है। टोटल टैक्स एक्सपेंस वगैरह सब कुछ इन्होंने मेंशन कर रखा है, तो वो आपने देख लिया। अब टैक्स पर अर्निंग पर शेयर की बात करेंगे, यहाँ पर अर्निंग पर शेयर Three point seven five last time था थ्री पॉइंट सिक्स एट, तो इंक्रीज हो रहा है, पॉजिटिव सी चीज़ है। अब मैं इनका दिखाता हूँ कि रेवेन्यू कहाँ कहाँ से जनरेट हो रहा है, इन्होंने प्रॉफिट कहाँ कहाँ से शिफ्ट किया। ये बहुत अच्छी चीज़ है, IRCTC इन्होंने दिया है कि हम रेवेन्यू कहाँ कहाँ से जनरेट कर रहे हैं, सेगमेंट ऑफ रिव्यू हमारे क्या क्या हैं। तो यहाँ पर देखो आप, देखो ये बहुत चीज़ प्रोवाइड कराते हैं, केटरिंग, रेल नीर जो होता है, और इंटरनेट टिकटिंग, टूरिज्म, स्टेट तीर्थ तीर्थ, इतने से इनके पैसे जनरेट हो रहे हैं, इतने से रेवेन्यू इनका जनरेट हो रहा है। तो देखो लास्ट क्वार्टर में था ninety nine thousand eight hundred forty three lakh rupees, ये इन सबसे इंक्रीज करके इस बार है एक लाख बारह हज़ार दो सौ बत्तीस रुपये रेवेन्यू जनरेट ज़्यादा हो रहा है लास्ट टाइम की इस बार कंपेरिजन में पिछले क्वार्टर से। तो ये पॉजिटिव आउटकम है, पॉजिटिव न्यूज़ है कि भाई इनका रेवेन्यू जनरेट ज़्यादा हो रहा है। अभी देखूंगा किस डिपार्टमेंट में इनका पैसा ज़्यादा बढ़ रहा है। इंटरनेट टिकटिंग की बात करता हूँ पहले मैं। देखो पिछली बार था बत्तीस हज़ार सात सौ पचास रुपये, इस बार है तैंतीस हज़ार पाँच सौ इकतीस रुपये, इकतीस लाख रुपए, यानी कि लास्ट टाइम से भी यहाँ पर एक हज़ार लगभग के आसपास, एक हज़ार बारह सौ के आसपास यहाँ पे इंक्रीज दे लिखने को मिल रहा है, लाख रुपए इंक्रीज देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो इंटरनेट टिकटिंग में भी हो रहा है, लेकिन सबसे ज़्यादा इंक्रीमेंट अगर मैं कहूँ कि भाई किस में देखने को मिल रहा है तो वो हो रहा है टूरिज्म में। पिछली बार था छियानवे सौ पचपन, इस बार है सोलह हज़ार सात सौ पचास, लगभग दस हज़ार रुपये का दस हज़ार लाख रुपए का इंक्रीमेंट देखने को मिल रहा है। तो टूरिज्म सेक्टर में IRCTC अच्छा परफॉर्म कर रही है, टिकटिंग में इतना नहीं कर रही है। और मैं आगे बता भी सकता हूँ फ्यूचर में टिकटिंग का सिस्टम और कम होगा, इंटरनेट टिकटिंग का, क्योंकि और भी एस्पेक्ट आ गए IRCTC के अलावा जिसमें आप देख सकते हो लोग करते हैं टिकटिंग, अच्छा कर लेते हैं, रेलवे स्टेशन पर जाके कर लेते हैं। इंटरनेट टिकटिंग की जो कमीशन लेके जो IRCTC करती है ये उसका पैसा है, ठीक है। रेल नीर की बात करोगे तो रेल नीर में तो यार एज इट इज़ अठहत्तर सौ था पिछली बार, इस बार तिरासी सौ छिहत्तर, तो इसमें भी इंक्रीज हो रहा है। केटरिंग की बात करोगे तो तैंतालीस हज़ार पाँच सौ एक सौ बावन था पिछली बार, इस बार है पचास हज़ार सात सौ छिहत्तर, तो केटरिंग में भी इंक्रीज हो रहा है। टूरिज्म में तो मैं बता ही रहा हूँ कि सबसे ज़्यादा हो रहा है। स्टेट तीर्थ में कम हुआ है, ये थोड़ा सा नेगेटिव बात है, ठीक है। पिछली बार था चौंसठ सौ चौरासी लाख रुपए, इस बार है सत्ताईस सौ छियानवे, तो यहाँ पर थोड़ा सा डिक्रीमेंट देखने को मिला है। हो सकता है आगे फ्यूचर में अच्छा करेगी कंपनी इस डिपार्टमेंट में, क्योंकि ये बहुत बड़ा सेगमेंट होता है स्टेट तीर्थ की बात करोगे तो। और मेरे को लगता भी है अब IRCTC अच्छा करेगी इस वाले डिपार्टमेंट में, फोकस करना चाहिए स्टेट तीर्थ में, क्योंकि टूरिज्म में उसने अच्छा किया तो स्टेट तीर्थ में भी उसको करना चाहिए, ठीक है। तो आई थिंक आपको समझ में आ गया कि भाई कैसे पढ़ते हैं। टोटल प्रॉफिट लॉस की बात करोगे तो पिछली बार उनतीस उनतालीस हज़ार पाँच सौ इक्कीस लाख और करोड़ थे, लाख हज़ार थे, लाख रुपीस थे सॉरी, ठीक, और इस बार चालीस हज़ार छः सौ छत्तीस लाख रुपए हैं, ठीक है। तो आई थिंक आपको समझ में आ गया। चलो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। यहाँ तक इतना देखना सीख गए होंगे आप, ऐसे देखते हैं और कंपनी के रिजल्ट पॉजिटिव हैं तो एट द एंड आपको देखने को मिलेगा कि शेयर इसका पॉजिटिव ही मूव करेगा, क्योंकि जैसे इनके फाइनेंशियल्स होते हैं क्वार्टर्स में, उसी हिसाब से इनका शेयर परफॉर्म करता है, ठीक है।